नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Khabar HP और आइए वक्त हो गया हिमाचल प्रदेश के ताजा और बड़ी खबरों को जानने का। बताएंगे सभी खबरें एक एक करके एवं विस्तार से। उससे पहले आप हिमाचल प्रदेश के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। साथ ही सभी खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की पहली बड़ी खबरें।
सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू बोले, सभी दस गारंटियां पूरी करेंगे, पहली कैबिनेट में ही देंगे ओपीएस। जे कोरोना संक्रमित होने के चलते हिमाचल सदन दिल्ली में क्वारंटाइन मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने कहा कि कोविड 19 के दिशा निर्देशों का पालन करने के बाद मैं जल्द काम पर लौटूंगा। उन्होंने कहा कि विधानसभा चुनाव के दौरान कांग्रेस की ओर से दी गई सभी दस गारंटियां पूरी करेंगे और पहली कैबिनेट बैठक में ही पुरानी पेंशन योजना बहाल की जाएगी। वहीं मंगलवार को नई दिल्ली से जारी प्रेस बयान में मुख्यमंत्री ने बताया कि कोविड 19 संक्रमण के कोई लक्षण नहीं है। उन्होंने कहा कि प्रदेशवासियों की उम्मीदों और आकांक्षाओं पर खरा उतरने के लिए हर संभव प्रयास करेंगे। वहीं सरकार ने निर्णय लिया है कि कांग्रेस के प्रतिज्ञा पत्र 2022 में कर्मचारियों की ओपीएस की लंबित मांग के संबंध में किए गए वादे को मंत्रिमंडल की पहली बैठक में पूरा किया जाएगा। सीएम ऑफिस में नई नियुक्तियों की तैयारी, प्रधान निजी सचिव समेत पांच नए ब्रांच अफसर लगेंगे। जे राज्य में सरकार बदलने के बाद मुख्यमंत्री वैसे कोरोना पॉजिटिव होने के बाद दिल्ली में स्वास्थ्य लाभ कर रहे हो, लेकिन शिमला सचिवालय में उनके दफ्तर को रेडी करने का काम चल रहा है। वहीं आपको बता दें कि मुख्यमंत्री कार्यालय में प्रधान निजी सचिव के साथ साथ पांच नए ब्रांच अफसर लगाए जा रहे हैं। अभी तक सुखविंदर सिंह सुक्खू की सरकार जयराम सरकार के दौरान नियुक्त अधिकारियों से ही काम चला रही थी। वहीं आपको बता दें कि सीएम ऑफिस में चार शाखाएं हैं और पांचवी कॉन्स्टिट्यूएंसी एजेंसी ब्रांच है। शिमला शहर की जल आपूर्ति योजना को 200 मिलियन डॉलर की मदद, दो हिस्सों में मिलेगी रकम। जय केंद्रीय शहरी आवास मंत्री कौशल किशोर ने राज्यसभा सदस्य इंदु गोस्वामी को सदन में बताया कि शिमला शहर की जल आपूर्ति योजना के लिए विश्व बैंक ने 200 मिलियन अमेरिकी डॉलर की वित्तीय सहायता मंजूर की है। उन्होंने कहा कि यह राशि दो भागों में स्वीकृत की गई है, जिसके अंतर्गत विकास नीति ऋण 40 मिलियन डॉलर और परिणाम हेतु कार्यक्रम के लिए 160 मिलियन अमेरिकी डॉलर की धनराशि स्वीकृत की गई है। वहीं केंद्रीय मंत्री कौशल किशोर ने बताया कि विश्व बैंक द्वारा वित्त पोषित शिमला जल आपूर्ति योजना को वर्ष 2026 तक पूरा कर लिया जाएगा। उन्होंने कहा कि अमृत योजना के अंतर्गत शिमला शहर की मौजूदा जल आपूर्ति प्रणाली योजना के सुधार के लिए छिहत्तर करोड़ तीन लाख रुपये की लागत की परियोजना शुरू की गई है। जयराम ठाकुर बोले, बिजली बोर्ड के दफ्तर बंद होने पर कोर्ट जाएंगे। जयपुर मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कहा कि हिमाचल प्रदेश की सुक्खू सरकार बदले की भावना से काम कर रही है। बिजली बोर्ड के कई दफ्तर बंद कर दिए गए, इसका भाजपा कड़ा विरोध करती है और सरकार के इस फैसले के विरोध में कोर्ट जाएंगे। एक एक कर सभी संस्थान बंद करने के फैसले पूर्ण रूप से सरकार की तानाशाही को दिखाते हैं। वहीं पूर्व सीएम ने जारी एक बयान में कहा कि ये सभी डिवीजन और सब डिवीजन बोर्ड की बैठक में सरकार की मंजूरी के बाद खोले गए थे। दूसरी ओर भाजपा प्रदेशाध्यक्ष सुरेश कश्यप ने अगला बयान में कहा कि मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू पर आरोप लगाया कि यह सरकार सिर्फ पूर्व सरकार के लिए गए निर्णय पलटने आई है। वहीं भाजपा इसकी निंदा करती है। सुक्खू सरकार ने धर्मपुर स्थित शिवा प्रोजेक्ट का पहला कार्यालय बंद कर कर्मचारियों को शिमला बुला लिया, एक्सीलेंस केंद्र बंद कर दिया। इस सरकार को जनहित की चिंता नहीं है। भाजपा के कार्यकाल में कभी ऐसा नहीं हुआ।
डीएलएड की एक सीटों के लिए 26 और 27 दिसंबर को काउंसिलिंग। जे हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड डीएलएड सत्र 2022-24 में निजी मान्यता प्राप्त शिक्षण संस्थानों में प्रवेश के लिए चौथे चरण की काउंसलिंग प्रक्रिया शुरू करेगा। यह काउंसलिंग प्रक्रिया 26 और 27 दिसंबर को बोर्ड मुख्यालय धर्मशाला में सुबह 10 बजे से शुरू होगी। वहीं आपको बता दें कि दो दिन तक चलने वाली इस काउंसलिंग के लिए शिक्षा बोर्ड ने इक्यावन अभ्यर्थियों को शॉर्टलिस्ट किया है। यह काउंसलिंग प्रक्रिया सब्सिडाइज्ड और नॉन सब्सिडाइज्ड दोनों प्रकार की सीटों के लिए होगी। वहीं आपको बता दें कि मेरिट लिस्ट के आधार पर शिक्षा बोर्ड ने 26 दिसंबर को 2500 जबकि 27 दिसंबर को 2608 अभ्यर्थियों को शॉर्टलिस्ट किया है। बोर्ड ने शॉर्टलिस्ट किए गए अभ्यर्थियों को निर्देश दिए हैं कि बोर्ड की ओर से तय तिथि के अनुसार ही बोर्ड मुख्यालय में काउंसलिंग के लिए पहुँच जाएँ। वहीं आपको बता दें कि अभ्यर्थियों को अपने साथ बायोडाटा फॉर्म भरकर मूल शैक्षणिक प्रमाण पत्र, कैटेगरी, उप कैटेगरी और अन्य संबंधित प्रमाण पत्रों के साथ सत्यापित फोटोकॉपी भी साथ लानी होगी। ग्यारह करोड़ की कर चोरी में दो कंपनियों पर केस, एक अधिकारी की भी संलिप्तता। राज्य कर और आबकारी विभाग शिमला के दक्षिण प्रवर्तन जोन परवानों की ओर से कर चोरी के दो बड़े मामले पकड़े गए हैं। इसमें छह करोड़ सत्तर लाख एक हजार इक्यासी रुपये सरकारी खजाने से गलत रिफंड दिया गया। इसके अलावा दो करोड़ इकसठ लाख बयालीस हजार दो सौ इकहत्तर रुपये की जीएसटी राशि को अवैध रूप से टैक्स के रूप में अनुमति दी गई थी और इस पर जमा की गई राशि वापस कर दी गई। इसमें विभाग के ही एक अधिकारी की संलिप्तता सामने आ रही है। दोनों कंपनियों को करीब ग्यारह करोड़ की राशि रिफंड कर दी गई। वहीं दक्षिण प्रवर्तन जोन ने मामले की विस्तार से जांच करने के बाद जीएसटी अधिनियम की धारा चौहत्तर में मामला दर्ज किया और दस करोड़ सत्ताईस लाख नौ हजार छह सौ बिरानवे रुपये का नोटिस जारी किया और दोषियों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई शुरू की है। ये दोनों मामले एक ही अधिकारी की ओर से ओर से एक ही कार्यालय से संबंधित पाए गए हैं। पीएम से मिले जयराम मोदी बोले, हिमाचल के लोग को केंद्र सरकार देगी भरपूर सहयोग। जी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आश्वासन दिया कि हिमाचल प्रदेश के लोगों को केंद्र सरकार का भरपूर सहयोग मिलता रहेगा। वहीं मंगलवार को पूर्व मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने दिल्ली में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की। जयराम ठाकुर ने प्रधानमंत्री को हिमाचल प्रदेश के विधानसभा चुनाव में भाजपा को मिली हार को लेकर फीडबैक दिया। वहीं जयराम ने भाजपा सरकार के पाँच साल के कार्यकाल के दौरान केंद्र सरकार से मिले सहयोग के लिए आभार भी जताया। पूर्व मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रधानमंत्री के कुशल नेतृत्व में प्रदेश भाजपा जनसेवा का यह क्रम निरंतर जारी रखेगी। वहीं राज्य के विकास को थमने नहीं देंगे। हर कार्य में पारदर्शिता रहे, इसके लिए विधानसभा के अंदर और बाहर आवाज उठाई जाएगी। वहीं पूर्व मुख्यमंत्री ने बताया कि दिल्ली में प्रधानमंत्री मोदी के साथ उनकी सार्थक बैठक हुई। विधायक विक्रमादित्य बोले, पारिवारिक मामला उछालने वाले जल्द होंगे बेनकाब। जय शिमला ग्रामीण से विधायक विक्रमादित्य सिंह ने कहा कि मेरे पारिवारिक मामले को उछालने का षड्यंत्र रचने वाले जल्द बेनकाब होंगे। पत्नी की ओर से घरेलू हिंसा के आरोपों के मामले में उन्होंने कहा कि धुएं को निकलने के लिए आग की जरूरत है। वह जानते हैं कि कौन इस षड्यंत्र के पीछे है। होली लक्ष्य पर मां भीमा काली का आशीर्वाद है, जनता उनके साथ है। चुनाव के समय से ही मुद्दे को क्यों उछाला गया, इसके पीछे कौन कौन है, जल्द ही उनका खुलासा किया जाएगा।
विद्यार्थियों को राहत अके छात्रवृत्तियों के लिए 31 दिसंबर तक बढ़ी आवेदन करने की तिथि। जे केंद्र और राज्य सरकार की ओर से प्रदेश भर के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले विद्यार्थियों के लिए संचालित की गई इक्कीस विभिन्न छात्रवृत्तियों के लिए आवेदन की तिथि 31 दिसंबर तक बढ़ गई है। किसी कारण छात्रवृत्ति फॉर्म न भर पाने वाले पात्र विद्यार्थी 31 दिसंबर तक विभिन्न इक्कीस छात्रवृत्तियों के लिए स्कूल में ही ऑनलाइन कर सकते हैं। इन छात्रवृत्तियों के लिए पहले शिक्षा विभाग की ओर से 31 अक्टूबर तक अंतिम आवेदन तिथि निर्धारित की गई थी। वहीं आपको बता दें कि प्रदेश भर से सैकड़ों विद्यार्थी छात्रवृत्तियों के लिए आवेदन नहीं कर पाए। कई विद्यार्थियों ने नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल पर छात्रवृत्तियों के लिए गलत आय प्रमाण भर दिए थे। इन गलतियों को दूर करने और आवेदन से वंचित विद्यार्थियों की सुविधा के लिए शिक्षा विभाग की ओर से छात्रवृत्तियों के लिए आवेदन की तिथि बढ़ा दी गई है। वहीं आपको बता दें कि उच्च शिक्षा विभाग की उपनिदेशक बी डी शर्मा ने कहा है कि विभिन्न छात्रवृत्तियों के लिए आवेदन की तिथि इकतीस अक्टूबर तक बढ़ गई है। एसीसी ट्रक यूनियन और जिला प्रशासन की तीसरे दौर की वार्ता भी विफल। जे एसीसी सीमेंट प्लांट बंद होने के बाद मंगलवार को जिला प्रशासन, ट्रक यूनियन और अदानी समूह प्रबंधन की तीसरे दौर की बैठक हुई। करीब तीन घंटे की जद्दोजहद के बाद भी इस वार्ता में समस्या का कोई हल नहीं निकला और वार्ता विफल रही। अगली बैठक तीन दिन बाद होगी। मंगलवार शाम को उपायुक्त कार्यालय में उपायुक्त पंकज राय ने पहले अदानी समूह के साथ वार्ता की। वहीं कंपनी की तरफ से क्लस्टर हेड जिंदल और उच्च अधिकारी नीलेश से बैठक में मौजूद रहे, लेकिन एक घंटे तक चली बैठक में कंपनी के अधिकारी अपनी बात पर अड़े रहे। जब बात नहीं बनी तो कंपनी के अधिकारियों ने उपायुक्त से आगामी बैठक के लिए तीन दिन का समय मांगा। राजस्व विभाग से आश्वासन के बाद बद्दी रेल लाइन का काम शुरू। जे रेलवे बोर्ड से जमीन की कीमत न मिलने पर बद्दी के किसानों ने दूसरे दिन भी सुबह के समय निर्माण कार्य नहीं चलने दिया। जिन किसानों के खेत से मिट्टी निकाली गई थी उसे भी भर दिया। हालांकि दोपहर बाद करीब चार बजे राजस्व विभाग के अधिकारी मौके पर पहुंचे। उन्होंने किसानों को आश्वासन दिया कि उसका बचा हुआ पैसा जल्द दे दिया जाएगा, जिसके बाद किसानों ने काम शुरू होने दिया। हाईकोर्ट की निगरानी में 18 जनवरी को नीलाम होगी इंडियन टेक्नोमेक कंपनी। जे बहुचर्चित तैंतालीस सौ करोड़ रुपये के कर एवं बैंक कर्ज में घोटाले में फंसी इंडियन टेक्नोमेक कंपनी 18 जनवरी 2023 को प्रदेश हाईकोर्ट की निगरानी में नीलाम होगी। हाईकोर्ट ने पांवटा साहिब की इंडियन टेक्नोमेक कंपनी को नीलाम करने की छूट दे दी है। आपको बता दें कि राज्य कर एवं आबकारी विभाग ने अदालत के समक्ष आवेदन दायर किया था। न्यायाधीश संदीप शर्मा ने कंपनी को नीलाम करने वाले नोटिस को अदालत के रिकॉर्ड में लेने के लिए आदेश दिए हैं। इस मामले में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने भी अदालत के समक्ष आवेदन दायर किया है कि इस याचिका को national company law tribunal Chandigarh हस्तांतरित किया जाए। अदालत ने इस आवेदन का जवाब दायर करने के लिए प्रतिवादियों को चार हफ्ते का समय दिया है। मामले की सुनवाई 27 मार्च 2023 को निर्धारित की गई है। सुक्खू सरकार ने पलटे जयराम के दो और फैसले, शिवा प्रोजेक्ट कार्यालय बंद, पुनर्नियुक्ति रद्द। जे सूबे की नवनिर्वाचित कांग्रेस की सुक्खू सरकार ने पूर्व जयराम सरकार के दो और फैसले पलट दिए हैं। जयराम के ड्रीम प्रोजेक्ट मंडी हवाई अड्डे के सामाजिक सर्वेक्षण की एजेंसी बदलने के बाद अब Shiva project centre of excellence कार्यालय को बंद करने का फरमान दिया गया है। इसके अलावा उप पुलिस अधीक्षक पदम सिंह ठाकुर की पुनर्नियुक्ति भी रद्द कर दी गई है।
हिमाचल में जहां सड़क नहीं वहां बनेंगे रोपवे, तीन सौ उनतीस गांव टारगेट, पांच साल में पंद्रह स्टेशन प्रोजेक्ट से जुड़ेंगे, डिप्टी सीएम ने मांगे प्रपोजल। जे हिमाचल के ग्रामीण क्षेत्रों में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट को बढ़ावा देने के लिए रोपवे का निर्माण किया जाएगा। हिमाचल में बनी नई सुक्खू सरकार की प्राथमिकता में ऐसे तीन सौ उनतीस गांव हैं जहां पर रोपवे का निर्माण किया जाएगा। इससे गांव के लोगों को कृषि और बागवानी उत्पादों की ढुलाई में मदद मिलेगी। उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री ने अधिकारियों को इसका प्रपोजल तैयार करने के निर्देश जारी किए हैं ताकि इसे मंत्रिमंडल की पहली बैठक में मंजूरी के लिए लाया जा सके। वहीं आपको बता दें कि राज्य सरकार इस प्रपोजल के लिए नाबार्ड से फंडिंग करवाएगी। उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री ने रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के तहत रोपवे विकास के लिए नाबार्ड के दिशा निर्देशों को भी मंजूरी के लिए मंत्रिमंडल की बैठक में लाने को कहा है। इसके साथ ही सरकार रोपवे से धार्मिक पर्यटन को बढ़ावा देने की दिशा में भी काम करेगी। उप मुख्यमंत्री ने रोपवे ट्रांसपोर्ट निगम के अधिकारियों को माता चिंतपूर्णी और बाबा बालकनाथ मंदिर के लिए रोपवे विकसित करने की संभावनाएं तलाशने को कहा है। चलिए वो चलते हैं आज की आखिरी खबर। तीन सौ पैंसठ में सिर्फ बावन दिन ही शादी के लिए शुभ मुहूर्त, वर्ष दो हज़ार तेईस में पाँच महीने निकल जाएंगे खाली। जे नया साल आ रहा है, ऐसे में शादी के पवित्र बंधन में बंधने के लिए युवा भी ललायित हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि नए साल यानी वर्ष दो हज़ार तेईस में सिर्फ बावन दिन ही ऐसे हैं जिसमें विवाह के बंधन में बंधा जा सकता है। यानी साल के तीन सौ पैंसठ दिन में महज युवाओं के लिए बावन दिन ही शादी के लिए शुभ माने गए हैं। इन इक्यावन दिनों को छोड़ दें तो बाकी दिनों में शादी को वर्जित माना जाता है। महीनों की बात करें तो जनवरी में छः दिन ही ऐसे हैं जिसमें शादी हो सकती है। इनमें पंद्रह, अठारह, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस और तीस जनवरी को ही शादी का शुभ मुहूर्त है। इसके बाद फरवरी में छः, सात, नौ, दस, बारह, तेरह, चौदह, सोलह, बाईस, तेईस, सत्ताईस और अट्ठाईस फरवरी को शादी की जा सकती है। यानी फरवरी में बारह दिन शादी के शुभ मुहूर्त के लिए है। फिर मार्च में छः, नौ, ग्यारह और तेरह मार्च का मुहूर्त अच्छा है। दोस्तों आज की शानदार खबरों का सिलसिला यहीं समाप्त होता है। अगर जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आप न्यूज़ को किस जिले और पंचायत से देख रहे हैं। Thank you, all the best.